कि एक बात यहां सभी साती बड़े ध्यान से और सुन लें क्योंकि हमारे बड़े महान जानकर आये हुए हैं कि धंतिरस पर जो कल गया है दिन उस पर आप सब लोगों ने कुछ ना कुछ खईदा होगा तो कोई बडर्टन खईदा होगा तो जब इस टीर आई तो आपने खईद लिया अभी तो लोग सौने चांदी का भी खईदा है हिरा भी खईदे हैं अगर जब इस टील नहीं थी तब क्या खईते थे तो पीतल का खईते थे उससे पहले लोहे का पिर तामे का खईते थे प्रवाज है यानि बतन खईने का जो रिवाज है वो हमारा रिवाज है क्योंकि हमको उसमें धाई और धान चावल रखना है इसलिए अब वो मटके परंपरा चली गई और यह परंपरा हमारे पास पैसे आ गए या चीजें बदल गई तो फिर सारी चीजें इसमें आती चली यह सारी परंपरा ऐसे ही बदली है और लोग अपने लोगों से बहुत को मांगते हैं कि इसका रेफरेंस दीजिए इसका परमार दीजिए तथ्चों के साथ बताईए रेफरेंस के साथ बताईए मगर कभी भी उन्हों लोगों से रेफरेंस नहीं मांगते जिनकी कहानी पर हैं जिसको वह प्राशीन बोलते हैं जिसको वह कहते हीсь प्राण इंदस को नि मांगते हमारे लोगों से कहते हैं कि आप बताःए कि कहाने शुनते आ रहे हो वहाँ जाकि आप प्रइणाम मांगोगे वह भाग जाएंगे उख पास तो प्रिणाम ही है हमारे पास तो यह लोहे के जिजो अब अपने घर तक पहुंच जाओगे पूरा घर आपका मिल जाएगा अभी तो सुरुवात की है पूरे महाराश्ट में जो हमारे भौसेकर सहाब हैं यह बहुत लोगों को पढ़ाते हैं वह बहुत ज्यादा है चार-पास किताबें भोसेगर सहाब देव लिखी है और अपने नाम देव जी है उन्होंने बहुत ज़्यदा पाली का धन्वों कर रहे हैं तो कोई किसी का प्रसन अगर ठीक है जायज है तो वह हमारे पैनलिस से पूर सकता है मगर जायज को सन होना चाहिए पूछ है मैंने खुद अपने घर में देखे मेरी मां मिटी का बनाती थी कुठला बोलते थे उसको कुठला उसमें चने अनाल डालते थे मिटी का बनाते थे कम से कम साथ आठ फुट उंचा और बरतनों महीं मैं जो मिटी के बरतन ते उसमें डालते थी यह यह फोटो आपके पास जल के वारे में का कि आनि वो राज कुमार के बेटे थे तो ये कितने यह सचाही है वो उनकी मेरे काले पेक्टिस में आ रहा है क्योंकि बुर्द तो कहानिया पढ़ते हैं और सुनते हैं उसमें राजा राजकुमार हमको रटवाया गया है राजकुमार सद्धान तो वह और उनकी हिंदी थोड़ी सी क्योंकि वह मराठी है और वह इंगिस अच्छी बोलते हैं इसलिए वह उनकी प्रेक्टिस में रखा है बागी वह अच्छी जानते हैं वो तो बहुत बड़े ग्यानी है अगर वह इसी बारे में वह अनसवर दे किस परकार से देना चाहें तो एक बर देने दो आप भोसेकर जी वह थोड़ा सा कन्फुजन हो जाता है ना वह बता दिए प्लीज वह राजकुमार आप बोल गए तो उसमें ने और राजकुमार सिधार्थ वगर तो तो सही मायने में वो खतिया थे खतिया यहीं करने वाले ते हैं नाम है पाली घ्रिपितड़ में नाम आता है फालसर्ट का मतलब है जो को खतकर कंव जिसको शेक्तरिये कहां गया है या उसका यह किया गया कर देता हूं मैं complete कर देता हूं तो यह जो वर्नन जो है मेरे कहने का मतलब था मैं शिल्प के बारे में कह रहा था कि यह जो जितने भी शिल्पा में दिखाए देते हैं इन शिल्पों का सही माइने में अर्थ क्या है और उसको आगे की दे चल कर यह यहां की विवस्ता ने असको बदल दिया गए इसके बीच में इसका जो पुराना जो मुल अर्थ को हमने समझना चाहिए और जब हम अर्थ को समझएंगे तब हमें पता चले कि कि बहुतर संस्कुति कितनी महान थी और यह बहुतर संस्कुति के प्रमान है अभी आपको एक और उधारन देता हूं जैसे मैंने राजा रभी वर्मा का उधारन दिया था यह सारे शिल्प जो है यह जो चित्रकारी की उन्होंने जो भारत में हर जगह पर प्रसिद्य होगी इनकी चित्रकारी तो इनका जो है वो सारे शिल्पों से प्रेरित है जो बहुत गुफां में दिखाई दी गहे थे वामा सतूब बनाए थोड़ा इसको क्लेर करें सर बात ऐसी है कि बुद्धयानी दम्म में भी उसका रेफरेंस है दूसरी बात है कि पहले जैसे बुद्ध का महापरी निर्वान हुआ था उस वक्द्ध की अस्तियों के आठ भागों में विवाजन हुआ था और फिर बात में सम्राट अशोक ने जब बुद्ध दम्म का प्रचार और प्रसार करने का तो उसके ही वो सारी अस्तिया इखटा की गई और फिर उसको अलग-अलग जगाओं पर बनाये गया और वहाँ पर स्थूप वियाद बनाये गए ऐसा इतियास में प्रमान है और यह जे भगवान बुद्ध वर उनके समकालिन भिक्कों ने इसको और उसको उसको उसके उपर ततागत बुद्ध के उपर समराट अश्यूप ने आपस तूप बनाये ऐसा हिस्टोरिकल एविडेंसे से एक मिनट एक क्यूशन और है मेरा यह सिल्प कल जो बरूत का जो हम सिल्पी इस पर लिखा रहे हैं इस पर लिखा हुआ कि है मोत लाला अन्चेंजी बताईए पर एक वार बताईए प्लीज क्या लिखा है जिसमें जगए का नाम है यह स्टाटिक में यहां पर लिखा मोर्गरिम महा थूप दासस दानंग थम्वो मतलब मोर्गरी के थूप दास का तो विए नीच्छे बाइस लखाए नीच्छे गी वह सिलफ है यह दानदाता का नाम लखाऊऊगा। और रचसाथे घंडी में पड़ते हैं उसे स्टार्म उसको पड़ते हैं बाइसय दाय। करजी से हैं यह थोड़ा सा आ रही है और यह हमारी जो बहुत संस्कृति की बात करें तो हर चीज में जैसे वैसे तो आंसर मिल गया है अब मैंने लिखावा था कि वह परमान हमारे से उन से कोई करें हैं रहे हैं पर्यार साथ से लगता दिवाली मना रहे हैं तीन साल से बहुत दोने मनानी क्या सुरूख रिली उन से पर माद descub डिये सबसे पहले शिवाजी महाराज की समाधी धून निकाली और उन्होंने शिव जैन्ती यह महाराश्टर में मनाना शुरू कर दिया इसको एक जिसको हम कह सकते हैं कि प्रतिकरांती के रूप में देखा जाए तो बाल गंगादर टिलक जी ने इस शिव जन्ती को नरेटिव बनाने के लिए उन्होंने उने में गनपती का आयोजन करना शुरू किया उसके पहले कहीं भी भारत में गनपती का इतना बड़ा फेस तो मनाते होंगे अपने अपने घर में बूजास्तान में लेकिन जिसको आज सारवजनिक रूप हो गया है वो नीव यह सारी जो बाते हैं यह उन्निस्वी शताब्दी के शुरुवाती तौर पर है तो अब देखिए पिछले सवासो साल में या देर सो साल के आसपास में य शुरू करें यहां तक की बहर तक चला गया है तो और फिर लोग उसको कहते हैं सबसे प्राचीन हैं उसके पास जोरी गई हैं और लोग उसको मनाने चुरु के जैसे कि यह बोड़ प्राचinos छला रहा है लेकिन ऐसा नहीं है तो आप जैसे भी आज होता है तो हमें इसलिए मैंने कहा था कि ये सारे फेस्टिवल के मूल स्तुरोत्र के पास हमें जाना पड़ेगा इसको धून निकालना पड़ेगा ये सारे प्रमान और ये प्रमान हमें हमारे आसपास ही मिलने शुरू हो जाएगे जैसे कि मैंने कहा था कि कुछ शिल्प या फिर कुछ किताब में से जो निकले हुए जो ग्रंथ हैं, जो हो सकता है आचारे आश्वगोश जी के है, आचारे बुद्धोगोश के है, यह सारे ग्रंथों में भी प्रमान मिलते हैं, सरिफ हमें उसको ठीक सही डंग से पढ़ना पड़ेगा और उसका सफ़ी अर्थ निकलना पड़ेगा. पिछले सब तेरंगी साल में मेरा ये मनना है कि बाहुत समस्कुति से जुड़े बहुत सरे शब्दों का अर्थों का अनर्थ किया गया है. अलग धन से हमारे सामने उन शब्दों के अर्थ प्रसुत किये गया तब तक हम लोगों के सामने उसको पेश नहीं कर पाते और उसके प्रमान लेकिन है लेकिन इतने तो जरूर मैं कह सबता हूं रनवीर सिंग्टांग जी अपना पूचिए किससे आपका प्रसंद अलू हाँ जी तरस भी को नम पुपदाश्या भी प्रसंद किससे आपका पाली में पूजा का मतलब है नहीं सर मैं आपको बता रहा हूं जो पूजा समझ लिए आपको समझ माजब जायगा सवाल का जवाब मिल जाएगा पूजा का मतलब होता है पाली के अंदर पा जाना थी पा का मतलब होता है पांडू पांडू का मतलब होता है पीला का मतलब होता है पीले कपड़े वाले के वचनों को जानना जाना थी इन दो सब्दों से मिलके पूजा बना है यानि जो बुद यानि के पीरे कपड़े वालों के वचन तो ये पूजा जो होता है इसका जो प्राक्षिन सब्ध है क्योंकि भारत में इन जो चीजों की जो जैसी पूजा वर्सिपिंग होती है ये वर्सिपिंग वर्ड वाहर से आया जिसको यहां से पूजा है भारत के अंदर गौड पूज़ लोगे तो पाली में बहसा में क्या नई बहसा में नहीं मिलेगा आपको गौड अलग तरहीं की चीजह है और उसका कोई सिननियम नहीं यहांप है कोई परियावाची नहीं है इसलिए हमारे यहां जो पूजा है वो होती है कि उनके वचन को मानना और उनकी वचन को प法ुष्ट जानना फिर मानना प्रेक्टिस मलाना उसको पूज़ बोला गया है उन्होंने उसको क्या किया कि आप के आप सिर्फ चरण क्रण छूलो आप धोक लगा का लो। बति ह्लालो हमारे लोगों मैं भी मॉवमबति-विधी क्या जिए जिलाने का जिक्र है वो लाइट अप होता है वो अलग बात है है जिए बिल्कुँ बिल्कुँ सही का सरफ चड़ाने के अर्पत करने का है हम उसे उन कोई मांग नहीं रहे पूजा में भी आप भनता देगी रिस्पेक्ट है वो तो बैस हमारे जितने भी जो महाप्रोश हैं जो भी हमारे बगवा हैं तो पुस्प अर्पित करके एक रिस्पेक्ट प्रदान करना उनके प्लिए और जो आगंतुक संस्कृति की पूजा है वो हम कुछ मिलेगा ऐसी आसान नहीं होती हैं हमारे महापरोश होने खार वहर सफस्ट की अवह हमदा पूरवाभ W нет केंद्रत हो गया है भरूत की जो बेदिका के आसपास तीन लेयर में इस्टेंड्स बराए गए तो और एक स्टेंड में तीन लेयर थी वहाँ लगबग छैसो साथ दीपक रखने की वर्सता थी वह चैसो साथ डिवाइड दिवाइड थी करेंगे तो तीन लेयर में वह तूप का है लगबगी तो दीपक की परंपरा हमारे कल्चर में है बुद्ध कल्चर में है और दूसरी बात आप देखेंगे जो इस तूप है अब दीपक को आप सीधा रखिए तो वह उसको जलाएंगे तो लाइटनिंग होगी उसमें मतलब वह प्रकास की ज्यान की अवस्ता है दीपक को आप रखें तेल डालें बतिला जलाएंगे तो यदि उसको रखते तो जो सीधा रखा रहेगा दीपक मतलब लाइटनिंग प्रकास जब वह बुच जाएगा तो वह गया निब्बान और उसी दीपक को आप उल्टा रख दीजिए मतलब जो आफसेसों को सरक्षि कलचर का ही बागया और आज भी बना हुए लेकिर समपर्ख सूत जो बोसेगर साब ने बताया तक्र सामने बताया सुदी में बताया जो पुप्प के बारे में गाता-वंदिना पुप्फ मिलायाती यता इदम में कायो तथायाती विनास भावव। पुष्प जब हम अर्बन करते हैं तो इसका मतलब यह है कि पुप्फ मिलायाती यता इदम में कायो तथायाती मतलब हम जो पुष्प अर्पित करते हैं तो पुष्प का जो फून है कि आज पुष्प ख खिला हुआ है और कल जा कर कर मुरज जाएंगा मुर्जा जाएंगा और नस्ट हो जाएंगा तो मैं हर वक्त ये meditation की भावना रखता हूं कि मेरा शरीर अनित्य पूश्प जैसा मिट जाएगा वैसा ही मेरे शरीर का भावने आवला है ये भावना में बुद्ध को पूश्प अर्पुर्ण करते वक्त अपने मन में डाल रहा हूं आईडी जल दिया ना हाँ ही अतुल साक्य जी है ए पर तो लिस ऊपना कुचम पूशवर जबाड़े सर इसे वाले होता है वैग्यानिक वर्मानय होता तर अच्चा ठीक तर ये को तक महाएसी जो होता ना बड़ा इसी बोलते हैं उसको बड़ा वैग्यानिक महाएसी तो इसको m मेरसी बोने लगे बाद मैं इसी से रिषी बना दिया उनोंने संस्कारित वे इसी को इसी बोलते है इसी जो मुझदाय पत्तर होता है न जहां बाराशी में जहां बुद्धरुके ते साड़नाथ में तो इसी पत्तरन का मतलब होता है जहां पर वह ग्यानिक पार्ट पे बैठ तो इसी पटन गटेते हैं वहाँ यह किनारे बार में मुखआ भी होता है जैसे जो महिला चुनती है अब तो वो जो लड़के खड़ी रहते थे वहाँ पर उसमय से महिला है पहले हमारी अच्छा पती चुनते थे अगर आप उस जमाने में होते तो फिर आपको चुनती महिला है अभी तो आपने चुना है अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में किताब में चाहिए या इसकी जो audio है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सबी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप YouTube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाज़त लेने की या पर्मिसर लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सरल भासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरेण गच्छामूँ तुम्तियंपी बुद्धम सरना गच्छामूँ दुम्तियंपी धम्मर सरना गच्छामूँ भूतियं पी दम्मं सर्णं गच्छामी ततियं पी सर्णं सर्णं गच्छामी भूतियं पी सर्णं सर्णं गच्छामी ततियं पी दम्मं सर्णं गच्छामी भूतियं पी सर्णं गच्छामी ततियं पी सर्णं सर्णं गच्छामी